Good afternoon everybody. Today I am going to teach you the poem An Epitaph. Epitaph means what is the meaning of epitaph? Epitaph का क्या मीनिंग होता है? स्मृ क्या होता है? An epitaph. Epitaph का मीनिंग होता है, क्या होता है मीनिंग? हाँ, स्मृति लेख। स्मृति लेख समझते हो या समाधि लेख? जैसे कब्र है, कब्र पर देखा होगा कि लिखा हुआ रहता है, कुछ लोग कब्र पर लिखवा देते हैं, दैट इज कॉल्ड स्मृति लेख या समाधि लेख या स्मारक भी कहा जाता है उसको। So here the poet of this poem Walter de la Mare. इस पोएम का पोएट कौन है? वाल्टर डेला मेयर। तो वाल्टर डेला मेयर डिस्क्राइब्स, वर्णन करता है। तो इसमें सबसे पहले देखना है पोएट के बारे में। An epitaph, an epitaph by Walter de la Mare. ये किसके द्वारा लिखा गया है? वाल्टर डेला मेयर। ये वाल्टर डेला मेयर, इसको ब्रैकेट में ऐसे कर दो या फिर ऐसे। Was born in the village of Charton in Kent, England. Means Walter de la Mare क्या थे? He was a poet of England. कहाँ के पोएट थे? इंग्लैंड के। And he was born in, उनका जन्म हुआ था कब? 1873। And passed away in, passed away in का मतलब था गुजरना, मृत्यु। कब? 1956। इट मीन्स उन, उनका बर्थ और डेथ दोनों दिया हुआ है। In the village of Charton. Charton is the name of a village. ये चार्टन एक विलेज है जो केंट डिस्ट्रिक्ट में, केंट कहाँ है? इंग्लैंड में। इंग्लैंड में केंट डिस्ट्रिक्ट है, वहीं एक चार्टन नामक गांव में जन्म हुआ था। And he lost his father at the age of 4. He lost his father. Lost means खोना। He lost his father. उन्होंने अपने पिताजी को खो दिया था। इट मीन्स उनके पिताजी की मृत्यु चार, इनके 4 वर्ष की उम्र में हो गई थी। मतलब कि जब वाल्टर डेला मेयर 4 वर्ष का था उसी समय उनके पिता की मृत्यु हो गई थी। And had move with his family to London. और नतीजा क्या हुआ? अपने फैमिली के साथ कहाँ जाना पड़ा? लंदन जाना पड़ा। मीन्स गांव को छोड़कर वे लोग लंदन चले आए। और उसके बाद क्या होता है देखो, He, he, he is known for his sensitive concerns with the world of children. He is known for, he is known for means जाना जाता है। किस चीज़ के लिए जाना जाता है? He is known for, he he is known for, known for means जाना जाता है। किस चीज़ के लिए जाना जाता है? He is known for his sensitive concerns with the world of children. इसका मतलब क्या हुआ? ही नॉन फॉर, वह जाना जाता है। थर्ड फॉर्म में है नो न्यू नॉन होता है ना, वर्ब का second third form know knew known, ये नॉन जाना जाता है। He is known for his sensitive concerns. Sensitive means संवेदनशील, कंसर्न मीन्स वास्ता, सरोकार। किसे? With the world of children, with the world of children, with the world of children. इसका मतलब क्या हुआ? दुनिया के बच्चों के सम, के प्रति वे बहुत ज़्यादा संवेदनशील रहे। एंड अब उसके बाद and the world of the supernatural, और उसके साथ ही साथ अलौकिक दुनिया के लिए, मीन्स दुनिया के बच्चों के प्रति या इस अलौकिक दुनिया के लिए बहुत ज़्यादा संवेदनशील रहे। His songs for children, अब देखो his songs for children, his songs for children की बच्चों के लिए गीत है। And peacock pie depicts world dreams, बच्चों के लिए गीत और पीकॉक पाई जो उनके द्वारा लिखी हुई गई है, यह दुनिया के को चित्रित करता है, दुनिया के सपनों को चित्रित करता है, बच्चों के ड्रीम्स को। But even in the in the songs there is a note of melancholy. हाँ, लेकिन इसमें भी एक मिलंकली दिखता है। मिलंकली मीन्स दुख, यानी पोएट को ऐसे गीत से भी पोएट के मन में बहुत तरह के विचार आता है, दुख प्रकट होता है। कैसे? The poet makes us aware, the poet makes us aware, poet हमें जागृत करता है, जगाता है। अवेयर मीन्स जागृत करना, जगाना। Of the inhuman condition, inhuman means अमानवीय, कंडीशन मीन्स स्थिति, यानी लोगों की जो अमानवीय स्थिति है उसके प्रति लोगों को जागृत करते हैं, जगाते हैं। का मॉडर्न लाइफ मीन्स आधुनिक जीवन में, वर्तमान जीवन में लोगों में जो अमानवीय स्थिति हो गई है, इसके प्रति कवि पोएट हमें जागृत करने की कोशिश करते हैं, लोगों को जगाने की कोशिश करते हैं। He shows his genius by evincing fresh interest in old themes, और पौराणिक विषय वस्तु को भी वे तरोताज़ा कर कर दिखाने की कोशिश करते हैं।
And Queen Elizabeth second, England की महारानी थी क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड, क्या हुआ? Honoured him with the order of merit in 1953। और 1953, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में इंग्लैंड की महारानी, उनका नाम था queen Elizabeth second, queen Elizabeth second ने उन्हें ऑर्डर ऑफ मेरिट से नवाजा, ऑर्डर ऑफ मेरिट सम्मान से सम्मानित किया। तो ये किसके बारे में हुआ? पोएट के बारे में। And the next one is, अब इसमें देखना है आगे इस पढ़ना है। अब अच्छा, इसका हिंदी ऑलरेडी नीचे दिया हुआ है ताकि हिंदी देख के भी पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। अब इसके साथ ही साथ पहले कुछ वर्ड्स है, पहले वर्ड्स का मीनिंग देखना है, उसके बाद पोएम पढ़ेंगे। पोएम बहुत छोटा है, six lines, six seven lines का पोएम है, पर सिक्स लाइन्स का। हम्म। एपिटैप, एपिटैप मीन्स स्मृति लेख, एपिटैप स्मृति लेख या समाधि, यानी कब्र पर जो लिख देते हैं वो। संवेदन, ये सेंसिटिव मीन्स संवेदनशील। कंसर्न्ड, कंसर्न मीन्स चिंता, सरोकार, वास्ता किसी के प्रति। Super natural, super, super natural means अलौकिक। डेपिक्ट मीन्स चित्रित करना या वर्णन करना, डेपिक्ट मीन्स चित्रित करना या वर्णन करना। मेलंकली मीन्स उदासी या निराशा। अवेयर, अवेयर मीन्स जागरूक या सचेत। Inhuman, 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 inhuman means मानवीय, मानवीय नहीं अमानवीय, ह्यूमन मीन्स मानव। और एक स्पेलिंग होता है ह्यूमन का, H U M A N E, human. Human का मीनिंग क्या होता है? दयालु, दयालु। इसका स्पेलिंग होता है H U M A N E, human. दूसरा आता है H U M A N, human means मानव। और यहाँ है इनह्यूमन मीन्स अमानवीय। कंडीशन, कंडीशन मीन्स स्थिति, कंडीशन का दूसरा मीनिंग शर्त भी होता है। मॉडर्न लाइफ मीन्स आधुनिक जीवन। जीनियस, जीनियस मीन्स निपुण या प्रतिभाशाली। इविंसिंग, इविंसिंग मीन्स दिखाना या जताना। अब इसके साथ ही साथ अब देखना है कुछ चीज़ें और, जो कुछ और वर्ड्स है। <clears throat> ऑनर्ड, <clears throat> ऑनर्ड मीन्स प्रतिष्ठित या सम्मानित। हार्ट मीन्स हृदय या दिल जिसको बोलते हो।
वेनिस, वेनिस मीन्स गायब होना। हॉएवर तो भी। अच्छा, क्रम्बल, क्रम्बल मीन्स गिरना, टुकड़े टुकड़े होना, लेकिन इस पोएम में क्रम्बल का मीनिंग है मरना। एवर शायद कभी। Light of step and heart means आदतन इधर उधर घूमने वालों और दयालु, मतलब बिना काम का, मीन आदत से जिसकी हो इधर उधर घूमने की, एमलेसली विदाउट एनी वर्क, बिना किसी काम का। ब्यूटी मीन्स सुंदरता। वेस्ट कंट्री, देखो ब्यूटी और ब्यूटीफुल में क्या अंतर है? ब्यूटीफुल मीन्स सुंदर, ये एडजेक्टिव है, और ब्यूटी मीन्स सुंदरता, यह नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन पढ़ा होगा हिंदी में भाववाचक संज्ञा, वही this is an abstract noun. West country पश्चिमी देश यानी यूरोप, यूरोपियन हम। लाई मीन्स लेटना। Here, here का meaning H E R E, here means था यहाँ, लेकिन यहाँ कहने इस पोएम में हियर इंडिकेट करता है किसको? कब्र को ना, मीन्स इस कब्र में एक होता है हियर, देखो लिखते हैं H E R E, here means यहाँ ना, और दूसरा होता है H E A R, hear means सुनना। नेक्स्ट होता है H E I R, heir means उत्तराधिकारी। नेक्स्ट होता है H A R E, heir, H A है, हेयर मीन्स खरहा। देखो H E R E hear means यहाँ, H E A R hear means सुनना, H E R आयर पर आता है, आयर मीन्स उत्तराधिकारी। एक होता है H A R E hare means खरहा, और next one is H A I R, उंगली से ही लिख रहे हैं, देखो इसको मिटाना पड़ेगा, हाँ आर गड़बड़ हो गया, हेयर, हेयर मीन्स बाल। ओके, यहाँ तक हो गया। अब पोएम को पढ़ाते हैं। अब देखना है कि पोएम अभी तो वर्ड्स बता दिए, पोएट के बारे में बता दिए, पोएम छोटा सा है इसलिए इस पोएम को पढ़ लेना है, अभी तुरंत ही पढ़ा देते हैं। उसके बाद पोएम पढ़ाने के बाद इसका फिर समरी बताएंगे। And the poem is Here Lies, it means this poem has been composed by Walter de la Mare, and I have already told you about the poet that the poet, when the poet was only 4 years old, his father died, so he had to left his village and went to live in England, live, went to live in town. Later what happened? Actually this poem and the poet is, the writing of the poet is very very impressive and imaginative and, uh, you can say imaginative. Poet क्या करते हैं, काल्पनिक चीज़ों को लिखते हैं, मीन्स काल्पनिक चीज़ों को ऐसे लिखते हैं मानो वास्तविक हो। लिखने का तरीका इतना अच्छा है कि काल्पनिक चीज़ों को लिखते हैं और सुनने वाले को लगता है नहीं वास्तव में वैसी ही घटना है। So in this very poem the poet deals with Very beautiful and excellent beautiful lady of the west country. पश्चिम के देशों की एक बहुत खूबसूरत महिला है, परम सुंदरी महिला है, उसके बारे में वर्णन करते हैं। एंड ही सेज, अब पोएम का एक एक लाइन देखना है और समझना है। So the poet says here lies, यहाँ लेटी हुई है, पड़ी है, अ मोस्ट ब्यूटीफुल लेडी। एक मोस्ट ब्यूटीफुल, मोस्ट क्या है, much more most, positive comparative superlative. ये सुपर, ये देखो ब्यूटीफुल है, एक से अधिक सिलेबल, जब डिग्री बताएंगे उसमें बताएंगे कि जब एक से अधिक सिलेबल हो तो पॉजिटिव में तो कुछ नहीं होता, कॉम्परेटिव में क्या होता है, क्या होता है मोर, और सुपरलेटिव में क्या होता है मोस्ट। तो ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल तीन सिलेबल है, इसलिए इसमें क्या होगा मोस्ट। तो here lies a most beautiful lady, most क्या है, मच मोर, सुपरलेटिव डिग्री है। इसका मतलब हुआ है, क्या कहना चाहते हैं, here lies a most beautiful lady, यहाँ एक बहुत खूबसूरत महिला पड़ी हुई है, लेटी हुई है, परम सुंदरी है। इट मीन्स इतनी खूबसूरत है जितनी खूबसूरत पश्चिम के देशों में कभी देखने को नहीं मिला। Light of step and heart was she, now he says light of step and heart was she. Light of step means वह इधर उधर, ये फ्रेज है light of step and heart was she, वह क्या है, इधर उधर विचरण करने वाली है, मीन्स वह इधर उधर भ्रमण करते रहती है, घूमते फिरती रहती है, लेकिन वह दिल से भी अच्छी है। It means the poet wants to say she is not only externally beautiful but she is also beautiful at heart. वह केवल बाहर से खूबसूरत नहीं है बल्कि दिल से भी सुंदर है, दिल से भी दयालु है, और वह इधर बिना किसी कमिटमेंट का, बिना किसी की चीज़ के इधर उधर भ्रमण करते रहती है, घूमते रहती है। अब देखो सवाल यह है कि पोएट को पता कैसे चला वह दिल से भी खूबसूरत है। Actually main theme is this, the lady was none other but the sweetheart of the poet. सही बात यही है, वह लेडी कोई और नहीं पोएट की प्रेमिका थी। यही कारण है पोएट कहते हैं here lies a most beautiful lady, यहाँ पर पड़ी हुई है। कहाँ पड़ी हुई है? कब्र में। पोएट इंडिकेट करता है, पोएट दर्शाता है ये कब्र है और उस कब्र में एक परम खूब सुंदरी महिला, एक बहुत ही खूबसूरत महिला उस कब्र में लेटी हुई है। और वो कैसी थी? Light of step and heart was. Light of step means यूं ही विचरण करने वाली, भ्रमण करने वाली, घूमने फिरने वाली महिला थी। एंड हार्ट वाज शी, और दिल से कैसी थी, दयालु थी। पोएट को ऐसा इसलिए लग रहा है वह लेडी कोई और नहीं, पश्चिम के देश की परम सुंदरी तो थी, इतनी खूबसूरत थी जितनी कि पोएट ने आज तक कभी किसी उस तरह की महिला को नहीं देखा। आखिर पोएट इस तरह का वर्णन करते हैं, इसके पीछे मात्र एक ही मकसद है, वह महिला कोई और नहीं बल्कि पोएट की प्रेमिका थी। यही कारण है कि पोएट को लगता है कि वह बहुत ही सुंदरी थी। And I think she was the most beautiful lady. I think she was the most beautiful lady. I think she was the, she was the most beautiful lady. अब मुझे क्या लगता है कि वह वास्तव में परम सुंदरी महिला थी, बहुत ही खूबसूरत महिला थी। The most beautiful lady that ever was in the West country. कैसी, जिस तरह की शायद ही कभी पश्चिम के देशों में देखने को मिला, इतनी खूबसूरत थी। अच्छा, एक चीज़ जान लो, ब्यूटी किसको कहते हैं, सुंदरता का क्या मीनिंग होता है। बहुत से लोग सुंदरता का मीनिंग कुछ और चीज़ लगाते हैं। सुंदरता मतलब क्या है? नेपाल में जिस लड़की का नाक ज़्यादा चिपटा होता है उसे ज़्यादा खूबसूरत कहा जाता है। तो सुंदरता means beauty depends on eye, depends on lookers. सुंदरता किस पर, देखने वालों पर निर्भर करता है कि कोई भी चीज़, यदि तुम्हें कोई भी चीज़ सुंदर लगता है इसका मतलब वास्तव में वह सुंदर नहीं है, बल्कि सुंदरता तो तुम्हारी आँखों में है कि कोई भी चीज़ तुम्हें सुंदर दिखाई पड़ता है। But beauty vanishes, beauty passes, but beauty vanishes, लेकिन सुंदरता क्या, यह तो गायब हो जाती है। नहीं, चेहरा को देख कर मत कहो कोई ये सुंदर है, क्योंकि गोरे रंग पे ना इतना गुमान कर, गोरा रंग दो दिन में ढल जाएगा क्या। इसलिए बाह्य सुंदरता मीनिंग नहीं रखता है। External beauty is meaningless, real beauty is which is internal beauty. जो अंदर की खूबसूरत है, अंदर की सुंदरता है, उसे सुंदर कहा जाता है। बाहरी सुंदरता तो मीनिंगलेस है, उसका कोई मीनिंग नहीं है, वह समाप्त हो जाता है। सो द पोएट से ब्यूटी वैनिशेज, ब्यूटी पासेस। और ब्यूटी के बारे में एक चीज़ और कहा जाता है, beauty is to see not to touch. सुंदरता क्या है, देखने की चीज़ है, छूने की नहीं। यहाँ पोएट क्या कहते हैं, but beauty vanishes, beauty passes. सुंदरता तो समाप्त हो जाती है, गायब हो जाती है। नहीं, मतलब कहने का सेंस क्या है, कौन सी सुंदरता, बाहरी सुंदरता ना, लेकिन जो दिल की सुंदरता है, आंतरिक सुंदरता है, वह हमेशा बरकरार रहती है। However rare rare it be, तो भी कितनों ही यह दुर्लभ क्यों नहीं हो, लेकिन वह रुकता नहीं, समाप्त हो जाता है सुंदरता। And when I crumble who will remember. Now the poet says when I crumble, it means जब मैं मर जाऊंगा, मैं इस दुनिया में नहीं रहूंगा, who will remember, भला कौन याद करेगा किसको? दिस लेडी, इस लेडी को, ऑफ द वेस्ट कंट्री। यह जो खूब, इट मीन्स वह लेडी अब इस दुनिया में नहीं रही, क्योंकि पोएट इंगित करता है कब्र को, एक बहुत खूबसूरत महिला जो पश्चिम के देश की थी, इतनी खूबसूरत थी, आज तक उतनी खूबसूरत महिला देखने को नहीं मिला। और मुझे लगता है, और उसके साथ ही साथ कहता है कि कब्र को बताता है कि ब्यूटी वेनिसेज ब्यूटी पासेज, सुंदरता तो गायब हो जाती है, सुंदरता तो समाप्त हो जाती है, यह परमानेंट नहीं होता, सब दिन के लिए नहीं होता, चाहे यह कितनों ही दुर्लभ क्यों नहीं हो, कितनों ही परम सुंदरी क्यों नहीं हो, वह कभी नहीं रुकता। लेकिन पोएट अब को लगता है कि जब मैं मर जाऊंगा तो भला उसे कौन याद करेगा कि that this lady of the west country, यह महिला पश्चिम की देश की थी। मीन्स इतनी खूबसूरत ये महिला कहाँ की थी? पश्चिम की देश की थी, मीन्स इंग्लैंड की थी। ऐसा क्यों कहा? इसलिए कि वह लेडी कोई और नहीं, वह खूबसूरत महिला कोई और नहीं बल्कि पोएट की प्रेमिका थी। इसलिए but here the poet wants to say, poet कहना क्या चाहते हैं, वह इस दुनिया में नहीं रही, लेकिन उसकी यादें अभी भी पोएट के दिल और दिमाग में अवस्थित है, जो पोएट को हमेशा उसके याद दिलाते रहती है, पोएट को हमेशा उसकी याद सताते रहती है। अंडरस्टैंड? मुझे लगता है आप लोग समझ गए होंगे। और इस पोएम को पढ़ना है, बहुत छोटा छोटी सी पोएम है। और इसके जस्ट बाद इसका समरी बताते हैं, तब इसके से रिलेटेड जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो शॉर्ट क्वेश्चन में सब कुछ मिलेगा। शॉर्ट क्वेश्चन बनाने का तरीका बताएंगे। इसमें पूछा जाता है एक्सप्लेनेशन, मीन्स एक दो लाइन दिया रहेगा उसको लिखना है। मान लिया ऐसे लिखा रहेगा, here lies a most beautiful lady, light of step and heart was she. दो लाइन दिया हुआ है, दो लाइन दिया हुआ है तो इसका लिखेंगे कैसे लिखेंगे? जैसे हिंदी में यदि दिया रहता है कि रहीमन निजमन की व्यथा मन ही राखो गोई, सुनी अठ लई हैं लोग सब बांटी न लई हैं कोई। एग्जामिनेशन में आता है कि भावार्थ लिखें या स्व प्रसंग व्याख्या करें, तो उस कंडीशन में लिखते हो ना, कैसे लिखते हो कि प्रस्तुत दोहा कभी फलना के द्वारा लिखा गया, यहाँ से लिया गया, वो ये क्या कहना चाहते हैं उसके बारे में बताते हो। ठीक उसी तरह यदि रहेगा एक्सप्लेनेशन की व्याख्या करने, फोर लाख फोर मार्क्स का रहता है प्रोज से और फोर मार्क्स का पोएट्री से। Here lies a most beautiful lady, light of step and heart was she. तो उस कंडीशन में क्या करना है, उस कंडीशन में लिखना पड़ेगा ना, these lines have been taken from the poem An Epitaph. Here the poet Walter de la Mare describes a beautiful lady of West Country. Beautiful lady का बन, she Is lying in a tomb, वह कब्र में लेटी हुई है। She is no more in the world, अब वह उस दुनिया में नहीं रही। और पोएट इसके बारे में क्या सोचते हैं, इस सब तरह से लिखना है। Understand? Okay, thank you very much. और इसको बाकी चीज़ पीडीएफ में देख लेना है, डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ दिया हुआ है, उसमें सब कुछ रहेगा।
डिस्क्रिप्शन।
इसके बाद पढ़ाएंगे समरी। ओके।